नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज पीआर और मैं हूँ आपके साथ रश्मि। आज हम चर्चा करेंगे उस राजनीतिक चेहरे की जो किसी पहचान के मोहताज नहीं है, जिनके आने से एक पार्टी जो है वो टूट के कगार पे पहुँच गई। वो हमेशा ही अपने बेबाक अंदाज के लिए जाने गए हैं, उन्हें कोई भी बात कहनी होती है जरा भी नहीं डरते हैं, चाहे वो उनके पिता हो या फिर उनके छोटे भाई हो। दरअसल हम बात कर रहे हैं लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेजप्रताप यादव की, जिन्होंने हमेशा ही अपने बागी तेवर के लिए पूरे बिहार में सुर्खियाँ बटोरी हैं। वो हमेशा ही चर्चा में बने रहते हैं। आज कहा जाता है कि RJD पार्टी का जो हसर है वो कहीं ना कहीं लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेजप्रताप यादव के कारण ही है, क्योंकि वो आज भी पार्टी में एक साथ रहना नहीं सीख पाए हैं और वो बेबाक अंदाज से अपनी बातें जो हैं वो सामने रख देते हैं। वो वो बातें भी कह जाते हैं जो शायद उन्हें कैमरे के सामने नहीं कहनी चाहिए। आज हम चर्चा करेंगे कि किस तरीके से वो इस राजनीति में आए, क्यों उन्होंने राजनीति का दामन थामा और किस तरीके से उनके कारण जो है वो पार्टी जो है वो टूट के कगार पे पहुँच गई है या फिर कहें पार्टी में जो अनबन चल रही है। तेजप्रताप यादव का जन्म 16 अप्रैल 1988 को हुआ था। उनका जन्म बिहार में ही हुआ था। आपको बताते चले कि वो विधायक भी हैं हसनपुरा से, वो बिहार के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री भी रह चुके हैं। जब वो राजनीति में आए थे तो जिस तरीके से उन्होंने कदम रखा था वो धीरे-धीरे जिस तरीके से वो स्वास्थ्य मंत्री बने, जिसके बाद वो विधायक भी बने और जब उन्होंने अपने बेबाक अंदाज में बोलना शुरू किया तो धीरे-धीरे उन्होंने सुर्खियाँ बटोरनी शुरू कर दी। अपने पिता की राजनीति पर वो हमेशा ही कहते हुए नजर आए कि वो अपने पिता के ही कर्मों पर चलते हुए नजर आए हैं। जो उनके पिता ने रास्ता दिखाया है वो हमेशा ही उसी पर चलते आए हैं, चाहे वो प्लेन पर बर्थडे मनाना हो या फिर उनका बेबाक अंदाज हो, वो हमेशा ही इन सब बातों के लिए सुर्खियों में बने रहते हैं। उन्होंने कभी नहीं सोचा कि पार्टी पर इसका क्या असर पड़ेगा। RJD पार्टी में टूट आनी तब शुरू हुई जब उनके छोटे भाई तेजस्वी यादव को ज्यादा अहमियत मिलनी शुरू हो गई। तेजस्वी यादव जो है वो हमेशा ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करते नजर आते हैं। जितने भी बड़े-बड़े आयोजन होते हैं वो तेजस्वी यादव ही करते हैं और धीरे-धीरे जो है बिहार में ये क्रेज होने लगा कि तेजस्वी यादव ही सीएम बनाए जा सकते हैं, जिसके बाद तेजप्रताप यादव का बेबाक अंदाज जो है वो पार्टी में देखने को मिला, जहाँ उन्होंने जगदानंद सिंह को भी नहीं छोड़ा और उन्हें भी लताड़ दिया था। जिसके बाद जगदानंद सिंह ने उन्हें ये तक टिप्पणी कर दी थी कि जो लोग जीन्स पहनकर राजनीति करते हैं उन्हें तो राजनीति करने का कोई हक ही नहीं है। उनके पहनावे पर जगदानंद सिंह ने टिप्पणी की थी, जिसके बाद उन्होंने लालू प्रसाद यादव के जन्मदिन पर ही जगदानंद सिंह को काफी कहें कि अभद्र शब्द का भी इस्तेमाल किया था, जिसके बाद आज भी जगदानंद सिंह जो है वो तेजप्रताप यादव से खुश नहीं नजर आते हैं, वो उन्हें देखना भी नहीं चाहते हैं। ऐसा बताया जाता है जिस तरीके से उन्होंने लालू प्रसाद यादव के जन्मदिन पर जगदानंद सिंह के बारे में जो बातें कही थी। वहीं तेजस पैच। वहीं तेजप्रताप यादव अपनी कंपनी भी चलाते हैं। उनकी अगरबत्ती की जो है कंपनी पहले से ही थी और हाल ही में उन्होंने अपना जो है एक नया कंपनी शुरू किया। उनकी नई कंपनी का नाम था L R rice and multigrain private limited company. इस कंपनी के तहत किसानों से जो है वो अनाज खरीद कर उन्हें ही मार्केट में बेचा जाएगा, यानी किसानों से सीधे अनाज खरीदा जाएगा, जिसपे उन्होंने कहा भी था कि वो बिहार के युवाओं को वो रोजगार देंगे जो शायद यहाँ की सरकार नहीं दे पाती है। वो हमेशा ही यहाँ की सरकार पर भी बोलते हुए नजर आते हैं। वो जब अपने भाई को नहीं छोड़ते तो सरकार को क्या छोड़ेंगे। जहाँ एक बार उनका गुस्सा जो है वो सीधे तौर पर देखने को मिला था जब वो अपने भाई से मिलने गए थे और उन्हें मिलने नहीं दिया गया था, जिसके बाद उन्होंने संजय यादव पर आरोप लगाया था कि वो दो भाइयों के बीच आने की कोशिश कर रहे हैं। वो जैसे ही बाहर आए थे उन्होंने सीधे तौर पे कहा कि संजय यादव जो है वो दोनों भाइयों के बीच आ रहा है और वो हमारे बीच फूट डालने की कोशिश कर रहे हैं। आपको बताते चले कि संजय यादव तेजस्वी यादव के काफी करीबी हैं, जिसके बाद से ही RJD पार्टी में धीरे-धीरे टूट आनी शुरू हो गई और टूट इस कदर हुई कि तेजप्रताप यादव ने अपनी एक अलग पार्टी ही बना ली। पहले उनकी पार्टी में जो है वो लालटेन के ऊपर हाथ नजर आया, लेकिन जब इस पे बवाल खड़ा हुआ तो तेजप्रताप यादव ने इस लोगों को हटा दिया, लेकिन तेजप्रताप यादव ने अपनी एक अलग पार्टी जरूर बना ली। तेजप्रताप यादव की नई पार्टी का नाम छात्र जनशक्ति परिषद है, जिसके तहत ये छात्रों के लिए बनाई गई पार्टी है, जिसमें छात्र नेता ही मौजूद रहते हैं और छात्रों के लिए काम करते हैं। इस वजह से शायद तेजप्रताप यादव हमेशा ही छात्रों के बीच जो है वो फेमस रहते हैं, कहें कि छात्रों के बीच आज भी उनका क्रेज है। जहां अपने पिता लालू प्रसाद यादव को आज वो न्याय दिलाने के लिए यात्रा भी निकाल रहे हैं। उन्होंने न्याय यात्रा भी निकाला था। जिस तरीके से लोग ये कहते हुए नजर आए थे कि लालू प्रसाद यादव के साथ आज कोई भी खड़ा नहीं है, ना तेजस्वी यादव उतना कुछ करते हुए नजर आए, ना राबड़ी देवी सामने आई उनकी पत्नी। जहां तेजप्रताप यादव ने अभियान निकाला, उन्होंने ई रिक्शा के जरिए न्याय यात्रा निकाला और कहा कि बिहार के हर जिले जिले में वो जाएंगे और अपने पिता के लिए न्याय बटोरेंगे, क्योंकि उनके पिता के साथ चारा घोटाला मामले में जो उन्हें दोषी करार दिया गया है वो कहीं ना कहीं साजिश का एक, कहें साजिश का ही एक नतीजा था, जिसके तहत उन्हें सजा सुनाई गई। तो तेजप्रताप यादव हमेशा ही जो है वो सुर्खियों में बने रहते हैं, चाहे अपने पत्नी से तलाक ही लेना क्यों ना हो। ऐश्वर्या से किस तरीके से उन्होंने तलाक लिया था वो किसी से नहीं छुपा है। उनकी ये बातें जो है वो निकल के सामने आ गई थी। उन्होंने कभी नहीं सोचा कि बंद कमरे में किस तरीके से राजनीति की जाती है और आज भी वो अपने इसी बेबाक अंदाज के लिए जाने जाते हैं। हालांकि RJD पार्टी पर सबसे बड़ा खतरा उनका ये बेबाक अंदाज ही जाना जाता है। आज RJD पार्टी कहीं ना कहीं बिखर से जरूर गई है, क्योंकि तेजस्वी यादव एक अलग सोच रखते हैं और तेजप्रताप यादव एक अलग सोच रखते हैं। वो जो करते हैं वो बिना कुछ सोचे कहते हैं कि उनके मन में जो आता है वो कर देते हैं। वहीं तेजस्वी यादव जो है वो कुछ सोच समझ के और राजनीतिक मस्तिष्क से वो काम करते हैं। आज भले ही विधानसभा बजट चल रहा है और इस बजट सत्र में देखा गया कि तेजप्रताप यादव और तेजस्वी यादव काफी दिनों बाद जो है वो एक साथ सत्र में जाते हुए नजर आए, जो सुर्खियां भी बटोरने का काम किया। इस खबर ने काफी सुर्खियां भी बटोरी थी कि बहुत दिनों बाद दोनों भाई एक साथ नजर आए और एक साथ ऐसा लगता है कि पार्टी को फिर से जोड़ने का काम करेंगे दोनों भाई। जहां कुछ दिनों पहले ही जब लालू प्रसाद यादव ने कार्यकारिणी बैठक की थी पटना में, तो देखा गया था कि उस कार्यकारिणी बैठक में किस तरीके से तेजप्रताप यादव नाराज हो गए थे और अपने पिता का हाथ पकड़ते हुए वो बाहर निकल आए थे। लेकिन आज विधानसभा सत्र के दौरान जिस तरीके से दोनों भाई साथ में जा रहे हैं और साथ में ही निकल रहे हैं, वो कहीं ना कहीं इस ओर शायद इशारा करती है कि पिता के समझाने और माँ के समझाने से शायद दोनों के बीच जो है वो आपसी रंजिश अब खत्म होने की कगार पे है। क्योंकि अगर ये दोनों भाई एक हो जाते हैं तो शायद RJD पार्टी अपने उसी फॉर्म में फिर से आ जाएगी जो आज से 15 साल पहले हुआ करती थी लालू प्रसाद यादव के राज में। जैसा कि कहा जाता है कि तेजस्वी यादव ही अगले सीएम हो सकते हैं। वहीं तेजप्रताप यादव ने तो ये तक कह दिया था कि अगर जो है RJD पार्टी ने उन्हें इज्जत नहीं दी तो जेडीयू पार्टी उन्हें डिप्टी सीएम बनने का ऑफर दे रही है, वो उधर भी जा सकते हैं। उनके ये बयान हमेशा ही उन पे उंगलियां उठाते नजर आते हैं कि अगर उनको जो चाहिए वो उनको नहीं दिया गया तो वो कुछ भी कर सकते हैं, और ऐसा उन्होंने कहा नहीं बल्कि कई बार करके भी दिखाया है। अब ये देखना होगा कि तेजप्रताप यादव का ये बागी अंदाज जो है वो RJD पार्टी को कहां तक ले जाता है और इस MLC चुनाव में उनका ये बागी तेवर जो है वो क्या असर डालता है। क्या इस MLC चुनाव में RJD पार्टी जीत पाती है या फिर ये कुछ और ही असर दिखाएगा। आगे इसी तरह की खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।